नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayur Parikh. शिवसेना यानी कि Eknath Shinde की शिवसेना, NCP यानी कि ajit pawar की NCP और भारतीय जनता पार्टी, इस गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर बवाल अब दिन ब दिन बढ़ने लगा है। दरअसल इसके पीछे की केमिस्ट्री समझना बेहद ज्यादा जरूरी है। भारतीय जनता पार्टी Maharashtra में अधिक से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। कुछ अखबारों में यह खबर आई है कि BJP लगभग 48 में से 34 सीटों पर अपने सिंबल पर उम्मीदवार उतारना चाहती है। वहीं लगभग 14 या 16 जितनी सीटें वो अपने सहयोगी दलों को देने के लिए तैयार है। एक बात बिल्कुल साफ है कि Eknath Shinde जितने सांसद लेकर BJP के साथ शामिल हुए हैं, उद्धव ठाकरे के साथ अपना गठबंधन यानी उनकी इतने सालों की पार्टी के दो टुकड़े कर दिए हैं। BJP के इस दांव की वजह से Eknath Shinde के सांसदों में बेचैनी फैली हुई है। बेचैनी इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि अब कुछ लोग उद्धव ठाकरे गुट का भी संपर्क करने लगे हैं। यही असली वजह है कि BJP ने 150 उम्मीदवारों की सूची जारी की, लेकिन Maharashtra की एक भी सीट जारी नहीं की। Maharashtra के मुख्यमंत्री Eknath Shinde दिल्ली गए, प्रधानमंत्री अमित शाह इन सभी से मुलाकात की, लेकिन मामला अब तक जमा नहीं है। जो हाल Eknath Shinde का है वही हाल ajit pawar का भी है, लेकिन वो अपनी सीटों को लेकर अड़े बैठे हुए हैं। ऐसे में किन सीटों पर बवाल बढ़ गया है, कौन कौन खतरे में चल रहा है, इन सारे विषय में आज हम विस्तार से बात करेंगे Maharashtra politics के विषय में। और मेरे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद हैं वैभव पुरोहित जी। वैभव पुरोहित जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो विश्लेषण करते हैं, हर सीटों पर जो आंकड़े होते हैं उसको स्टडी करते हैं। TV9 Bharatvarsh channel में जब 5 राज्यों के चुनाव के नतीजे आ रहे थे तो वो लाइव थे पूरा दिन। हमारी चैनल पर भी कभी कभार वो आते हैं। वैभव जी, आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर। हम आपसे ये जानकारी चाहते हैं कि कौन कौन सी सीट ऐसी है जिसे लेकर Eknath Shinde, Ajit Pawar और BJP के बीच में भारी लड़ाई चल रही है।
मयूर जी धन्यवाद। मयूर जी, जब से Maharashtra में 2019 के चुनाव है उसके बाद कई चीजें बदली है, पार्टियां टूटी है, लोग अलग अलग पार्टियों में ज्वाइन हुए हैं। लेकिन अब पहली बार अगर आप देखोगे तो 2019 के बाद आम चुनाव होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस बीच में ना कोई नगर पालिका के चुनाव हुए हैं, ना जिला परिषद के चुनाव हुए, कोई नहीं हुए। तो पहली बार इस पता चलने जा रहा है कि कौन कितना पावरफुल है। अब रही बात mahayuti की, हम जब बात करते हैं mahayuti की जो चुनाव में सबसे ज्यादा अगर कहीं पर जो जहां पर तकलीफ वाली जो जहां चिंता की बात है वो है Eknath Shinde की शिवसेना के पास। कई सांसद जो 12-13 सांसद उनके साथ जो छोड़ के शिवसेना को छोड़ के उनके साथ आए थे, उनकी सीटें अब खतरे में नजर आती हुई मुझे दिख रही है। क्योंकि BJP का एक बहुत ही सिस्टमेटिक वर्किंग स्टाइल है, वो हर सीट पर 3-3 बार सर्वे करवाती है और कई सीटों पर उनके जो सांसद है उनके सांसदों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। तो इसको लेकर BJP का ये कहना है कि हम ज्यादा सीटों पर लड़ेंगे क्योंकि हम आज की तारीख में मोदी ब्रांड और लोगों में एक्सेप्टेबिलिटी BJP की ज्यादा है, तो हम ज्यादा लड़ेंगे। तो ऐसी स्थिति में उनके लोगों को कम सीटों पर मौका मिलेगा। अब मैं आपको उन सीटों पर भी बात करता हूं जहां पर खुली बगावत होती हुई मुझे नजर आ रही है आने वाले कुछ समय में चुनाव टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के बाद। सबसे पहला अगर मैं आपको नाम बताऊं तो अमरावती का। अमरावती से जो सांसद जो चुन के आई है वो है नवनीत राणा, इंडिपेंडेंट है, कांग्रेस NCP के समर्थन से चुन के आई थी, लेकिन चुनाव जीतने के बाद वो भाजपा के समर्थन में आ गए थे और इस बार ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि वो भाजपा में शामिल होकर वो चुनाव लड़ेंगे। लेकिन यहां से बगावत का बिगुल घोषणा होने से पहले आनंदराव अडसुल और उनके पुत्र अभिजीत अडसुल ने फूंक दिया। उन्होंने कहा है कि ये सीट परंपरागत रूप से शिवसेना लड़ा करती थी और शिवसेना ही लड़ेगी, नवनीत राणा का यहाँ पर कोई स्थान नहीं है। तो ये mahayuti की पहली वो सीट है जहां पर ये तकलीफ मुझे दिखती हुई नजर आ रही है। दूसरी जो सीट है जहां पर मुझे लग रहा है कि यहाँ पर भी एक माहौल खराब हो सकता है, वो है कोंकण की रत्नागिरी सिंधुदुर्ग। यहाँ ये सीट रत्नागिरी सिंधुदुर्ग ये परंपरागत रूप से ये शिवसेना की सीट हुआ करती थी। यहाँ से शिवसेना के जो नेता है उदय सामंत, उनके भाई किरण सामंत चुनाव लड़ना चाहते हैं, लेकिन यहाँ से भी BJP ने अपना दावा किया है और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को मैदान में उतारना चाहते हैं। अब नारायण राणे को उतारने से वहां पर लोकल पॉलिटिकल जो सिचुएशन है शिवसैनिकों के अंदर वो उलझ जाती है।
तो जो कोऑर्डिनेशन BJP और शिवसेना में होना चाहिए था वो नहीं होगा और यहाँ पर बगावत होती हुई मुझे नजर आ रही है। अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों में रामदास कदम ने ओपनली BJP पे कहा है कि भाजपा हमें खत्म करने में लगी हुई है। ये वही बयान है जो उद्धव ठाकरे दिया करते थे और इसलिए ओपन बगावत ये दो सीटों पे तो मैं आपको बता दिया। एक सीट ऐसी है, एक और सीट ऐसी है जहां पर एक विरोध और हो सकता है शिवसेना शिंदे गुट का, वो है शिरूर की। शिवाजीराव अर्जुन पाटिल, ये शिरूर जो सीट है, वैसे मैं बता दूं ajit pawar खेमे में जा सकती है और वहां से जो लड़ने के जो इच्छुक है शिवसेना के जो स्थानीय उम्मीदवार, वो बगावत का बिगुल बजा सकते हैं वहां से। तो शिंदे सेना के लिए एक चिंताजनक बात यह है कि वो अपने सांसदों को कंट्रोल नहीं कर पा रही है। हिंगोली की सीट भी एक वही सीट आती है, हेमंत पाटिल वहां से स्थानीय सांसद है शिवसेना शिंदे गुट के, वहां से भाजपा ने अपना दावा किया है क्योंकि वहां पर एक कद्दावर नेता उन्होंने भाजपा में शामिल किया है, कांग्रेस के अशोक चौहान, उनके कहने पर टिकट डिस्ट्रीब्यूशन होना हो सकता है, पॉसिबल है। तो वहां पर भी हमें दिख रहा है कि हेमंत पाटिल ने कहा है कि चुनाव तो मैं ही लड़ूंगा, परंपरागत रूप से ये शिवसेना की सीट है, अगर आपको नहीं लड़ना है तो मेरे पास रास्ते, मेरे विकल्प खुल सकते हैं। तो अभी तक किसी ने ओपनली नहीं किया, लेकिन कहीं ना कहीं ये नजर आ रहा है कि यहाँ पर बगावत हो सकती है। अब मैं आपको वो सीट भी बताता हूं जहां पर ajit pawar खेमे में भी हो सकती है प्रॉब्लम। अहमदनगर की जो सीट है, यहाँ से BJP के सांसद है और BJP के जो सांसद है, मयूर जी क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हो?
हाँ जी, बिल्कुल सुन पा रहे हैं, आप बताइए।
अहमदनगर की जो सीट है यहाँ पर BJP के सांसद है और वहां से चुनाव लड़ना और वहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं नीलेश लंके। तो नीलेश लंके जो राष्ट्रवादी कांग्रेस ajit pawar गुट के हैं, वो चुनाव लड़ना चाहते हैं। और पिछले दिन ajit pawar ने जब अहमदनगर में मीटिंग बुलाई थी तो नीलेश लंके गए नहीं थे, तो बताया जा रहा है वो नाराज है और हो सकता है शरद पवार गुट में वो शामिल होके वो लोकसभा चुनाव लड़ ले। तो ajit pawar और शिंदे सेना जो है, इनको अपना कुनबा संभाल के रखना एक बड़ी चुनौती नजर आ रही है।
और नई चीजें भी देखी, जैसे कि पूना में शिवाजीराव वडो पाटिल के साथ में ajit pawar ने कार में ट्रैवल किया और माना जा रहा है कि वो भी चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक हैं और ajit pawar के कोटे से उन्हें टिकट चाहिए। वैभव, शायद यही वजह है कि भाजपा ने और कांग्रेस ने दोनों ही पार्टियों ने अपनी सूची जारी की, लेकिन Maharashtra के उम्मीदवार घोषित नहीं किए। सिर्फ 2 सीटों पर स्पष्टता मिल पाई है। शरद पवार, इन्होंने बारामती से सुप्रिया सुले को उम्मीदवार बना दिया और उद्धव ठाकरे ने एक सभा में अमोल कीर्तिकर को उत्तर पश्चिम सीट से उम्मीदवार बनाया। जी बताइए वैभव।
नहीं, मैं आपको शिवसेना उद्धव ठाकरे ने और भी सीटों पे घोषणा की हुई है, मैं बता दूं। अरविंद सावंत का नाम दक्षिण Mumbai से उन्होंने घोषणा की है, उसी वजह से मिलिंद देवड़ा ने भी पार्टी छोड़ के शिवसेना शिंदे गुट में शामिल हो गए थे। दूसरा नाम है ओम राजे निम्बालकर, धाराशिव जो उस्मानाबाद जो सीट है वहां से भी वो चुनाव लड़ रहे, वहां भी उन्होंने घोषणा कर दी है। रायगढ़ सीट से भी अनंत गीते का नाम लगभग फाइनल ही बताया जा रहा है। तो कम से कम 5 थाने से राजन विचारे का भी नाम लगभग कंफर्म, तो 5 से 6 सीटें ऐसी है जहां पर उद्धव बाला साहेब ठाकरे गुट ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। अब रही बात यह है कि जो लोकल जो politics है वो किस प्रकार से इंपैक्ट करती है, और ज्यादातर जो गठबंधन में हो सकता है कांग्रेस, NCP और शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के गुट में कम हो बगावत, लेकिन शिंदे के पास जो शिवसेना है और ajit pawar के पास जो NCP है, उन्हें अपना कुनबा संभाल के रखने की बहुत ज्यादा चिंता होने वाली, क्योंकि अगर वो इन 4 सीटों पे और 10 सीटों पे अगर वो चुनाव लड़ रहे हैं तो पहले से ही एक मैसेजिंग नेगेटिव जाती है अपने कैडर के बीच में और लोगों के बीच में। तो देखना पड़ेगा कि टिकट डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से, ऐसे हमने कई बार देखा है, पिछली बार विधानसभा चुनावों के दौरान हमने देखा था कि शिवसेना ने कई नाम अपने डिक्लेयर ही नहीं किए थे, अपनी उम्मीदवारी की सूची जाहिर नहीं की थी और सीधा फॉर्म ए बी फॉर्म दे दिया गया था। तो हो सकता है ये इस बार ये भी कर सकती है शिवसेना और ajit pawar गुट दोनों।
मुझे तो ऐसा लग रहा है वैभव कि Maharashtra में अधिकांश सीटों पर सीधे एबी फॉर्म बांटे जाएंगे। विकल्प सिर्फ Eknath Shinde की शिवसेना और ajit pawar की NCP नहीं, बल्कि कांग्रेस के नेताओं के पास भी आज विकल्प है, शरद पवार के बचे खुचे नेताओं के पास भी विकल्प है और उद्धव ठाकरे के नेताओं के पास भी विकल्प है। अभी अभी खबर जो टेलीविजन चैनल पर चल रही है वो ये चल रही है कि रविंद्र वायकर, जो कि उद्धव ठाकरे के एकदम हमखास हैं, वो भी पाला बदलने की तैयारी कर रहे हैं। तो Maharashtra की राजनीति में इन दिनों इस समय माहौल कुछ ऐसा बना हुआ है कि सभी को नेता बनना है, लेकिन वोटर किसे चुनेगा ये वोटर ने अब तक साफ नहीं किया है। वोटर पूरी तरह से चुप है। वैभव, आपने हमारे साथ में डिटेल्स में बात की, इस शो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, इस समय Maharashtra में सारे नेताओं की धड़कनें तेज हैं, सभी को टिकट चाहिए, सबको लगता है कि जहां से मैं चुनाव जीत सकूं वो सीट मेरी। देखना दिलचस्प होगा किसे टिकट मिलता है, किसका पत्ता कटता है और कौन दूसरी पार्टी के रास्ते पे आगे बढ़ देता है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो, चर्चा पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं। सारी पॉलिटिकल उठापटक के बारे में हम यहां आपको ताजा तरीन जानकारी देते रहते हैं। ये वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।